तो बच्चों नमस्कार। आज हम आपके worksheet नंबर इक्यानवे क्लास नौवीं विज्ञान डिस्कस करेंगे। आपका जो उत्तक वाला पार्ट है उसकी रिवीजन चल रही है, तो उसके बारे में ही बात करेंगे आज। आज हम बात करेंगे जंतु उत्तक के बारे में। तो एपिथेलियल उत्तक होते हैं सबसे पहले, जो कि आपके शरीर में बाहरी रक्षा प्रदान करते हैं, जो ढकते हैं। इनके मुख्य कार्य क्या है? आपके अलग अलग शरीरों को ढक, शरीर के अंगों को ढकना और एक अंग को दूसरे अंगों से अलग रखना। इसमें अलग अलग तरह के होते हैं, शल्की, स्तंभी, घनाकार और एपिथेलियम। शल्की जो है आपकी फेफड़ों की कूपिकाओं में विसरण करने वाली सतह होती है, उनके अंतर होते हैं। स्तंभी जो है आहार नलिका के भीतर, घनाकार जो है वक्र नलिकाओं में, और जो है ग्रंथिल जो है ये कुछ ग्रंथियों का निर्माण करती है। अब इसमें जो है संयोजी ऊतक अलग अलग होते हैं, रक्त, असित, उपासित, स्नायु एवं कंडरा, एरियोलर ऊतक और वसामय ऊतक। संयोजी ऊतक दो के दो भाग होते हैं, एक कोशिका होती है और एक अंतरकोशीय आधात्री होती है। प्रश्नोत्तरों की बात करें तो पहले तीन प्रश्न आपके जो है अभिकथन और कारण वाले हैं। वसा में उक्त उत्तक ठंड से बचाते हैं, सही बात है। वसा में उक्त वसा का भंडारण भी करते हैं, तो ये दोनों बातें सही है, तो इसमें आपका ए आएगा। स्नायु एवं कंडरा रेशेदार संयोजी ऊतक है, कनेक्टिव टिश्यू है। स्नायु असित को असित से और कंडरा मांसपेशी से जोड़ता है, ये बात भी सही है, लेकिन उसके एक्सप्लेनेशन नहीं है, तो इसमें बी आएगा। श्वसन नली का अनालंबित स्तर ये सही है, रक्तवाहिनी के अंदर ये गलत है, तो इसमें सी ऑप्शन आएगा। असित और उपासित में अंतर लिखना है, तो आप यहाँ से लिख सकते हैं इसके अंदर असित और उपासित के अंदर, ये क्वेश्चन नंबर फोर का। उसके बाद में पांचवा है एपिथेलियल ऊतक का कार्य लिखना है, तो इसमें आप कार्य जो लिखोगे वो यहाँ से लिखोगे। इनका मुख्य कार्य जंतुओं के शरीर में आंतरिक अंगों को और को ढकना, व विभिन्न प्रकार के शरीर तंत्रों को एक दूसरे से अलग रखकर रक्षा करना। उसके बाद में छठा जो है संयोजी ऊतक के विभिन्न प्रकार क्या हैं, आपको संयोजी ऊतक के विभिन्न प्रकार बताने हैं, तो ये सारे जो है विभिन्न प्रकार हो जाएंगे, रक्त, असित, उपासित और ये सब। तो ये आपके छठे का उत्तर हो गया। तो उम्मीद करते हैं worksheet पसंद आई होगी। देखने के लिए धन्यवाद।